हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं Vinayak Tingloo आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tingloo में। मेरी जो आज की वीडियो रहेगी वो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे रहेगी और जो मेरा आज का टॉपिक रहेगा वो रहेगा कि हम कैसे एक टेक्स्ट को कन्वर्ट कर सकते हैं subscript में या superscript में। इससे बेहतर तरीके से समझने के लिए सिंपली हम एक MS Word के डॉक्यूमेंट पे चलते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। एच टू ओ को समझने से पहले हम superscript एंड subscript को समझने की कोशिश करते हैं, जिसके लिए सिंपली मैं एंटर क्लिक करता हूँ और ऊपर लिखता हूँ जस्ट लाइक टेंथ। अब देखेंगे ये ऊपर की तरफ चला गया, राइट। मैथमेटिकल लैंग्वेज में इसे रेडिकल्स कहा जाता है। जो ऊपर लिखा जाता है उसे पावर कहा जाता है और जो बॉटम पे लिखा जाता है उसे बेस कहा जाता है। जैसे मैं लिख लेता हूँ एच टू ओ, है ना, एच टू ओ लिख दिया मैंने। इस टू को नीचे लाने के लिए मैं subscript का यूज़ करूँगा, यानी कि इसका। तो जो चीज़ ऊपर की तरफ चली जाए उसे superscript कहा जाता है और जो बॉटम की तरफ आए उसे subscript कहा जाता है। समझ गए। अब बात करते हैं इसकी। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे मैंने एच टू ओ जो लिखा है ये प्रॉपर तरीके से नहीं लिखा है, ये तो एच ट्वेंटी लग रहा है ना। तो इसको प्रॉपर तरीके से लिखने के लिए इसको subscript करने की ज़रूरत है, मतलब कि कुछ इस तरीके से, राइट। ये कुछ ऐसा दिखना चाहिए, इसका मतलब होता है वाटर, राइट। तो पर यहाँ पे तो डेटा मैंने सिर्फ थ्री लाइन्स में लिया है, मैं मैनुअली भी ठीक कर सकता हूँ। आपके पास एक ह्यूज डेटा होगा और आपने ये गलती बार बार दोहराई होगी, तो इसे आप इंस्टेंटली कैसे ठीक करेंगे मैं आपको बताना चाहूँगा। अपने यहाँ पे एच टू जो ये लिखा हुआ है आपने, आप वहाँ पे उसको सिलेक्ट कर लेंगे इस टू को और इसको subscript की मदद से एक प्रॉपर वे में ले आएंगे, कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद आपने इसी को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आप क्या काम कीजिएगा, सिलेक्शन कीजिएगा जहाँ जहाँ पे आपको लगता है कि आपको एच टू ओ ठीक करना है, राइट। उसकी सिलेक्शन करने के बाद आप अपने कीबोर्ड से एक शॉर्टकट की को प्रेस करेंगे जो रहेगा कंट्रोल एच, जो कि शॉर्टकट की होती है फाइंड एंड रिप्लेस की। अब आपने ऊपर यही नाम लिखना है जो आपने यहाँ गलत लिखा था। जस्ट लाइक यहाँ पे मेरा एच टू ओ गलत आ रहा है ना, तो आप क्या काम करेंगे, आप इसी एच टू ओ को लिख इसी तरीके से लिखेंगे जो होगा एच टू एंड ओ, इसी तरीके से लिखा है ना दोनों जगह पे। और रिप्लेस विद में आपको ये जो कॉपी किया हुआ था इसको पेस्ट नहीं करना है, आपने कैरेट की को प्रेस करना है। अब कैरेट की होती कहाँ पर है, जो आपके अल्फ़ाबेट्स होते हैं जैसे A B C D E F G H, उसकी जो सबसे टॉप रो होती है जहाँ पे आपको मिलता है Q W E R T Y U I O P, उसके ऊपर जो नंबर्स लिखे होते हैं उस नंबर्स में नंबर सिक्स पे आपको सिक्स के ऊपर एक अप एरो का साइन मिलेगा जिसे कैरेट कहा जाता है। उसे अप्लाई करने के लिए, उससे टाइप करने के लिए आपको शिफ्ट की को प्रेस करके रखना होता है और साथ में सिक्स। तो देखेंगे अब कैरेट साइन आ चुका है और साथ में आपने सी लिखना होता है। जो ये सी आप लिखेंगे ना, ये स्मॉल होना चाहिए, ये कैपिटल नहीं होना चाहिए, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा। सिंपली कर दीजिएगा रिप्लेस या रिप्लेस या रिप्लेस ऑल। मैं रिप्लेस ऑल कर देता हूँ। तो देखिए ये टू रिप्लेसमेंट्स दिखा रहा है, मैं येस कर देता हूँ और ये कहता है कि do you want to continue searching from the beginning. मुझे नहीं है ज़रूरत, क्योंकि अगर मैं इसको सिलेक्ट करूँगा तो ये ख़राब हो जाएगा। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, जैसे यहाँ देखिए एच टू ओ सारे ठीक हो गए हैं।
अगर मैं इस पर येस पे करूँगा तो ये इस एच टू ओ को भी यही फॉर्मेट दे देगा, मतलब इसका साइज़ भी चेंज कर देगा और जितना इसकी फॉर्मेटिंग है वैसी सेम कर देगा। अगर आप देखना चाहते हैं मैं करके दिखा देता हूँ। येस, तो ये देखिए थ्री रिप्लेसमेंट्स टोटल की है इसने और सबको इसने प्रॉपर तरीके से एच टू ओ दे दिया है। तो I hope यहाँ पे आप समझ गए होंगे कैसे यूज़ करते हैं। सेकंड एग्जांपल लेते हैं एस ओ टू की। मैंने अब दूसरी एग्जांपल क्यों ली है सो that कि इस पर भी मैं आपको करके दिखाऊं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे सल्फरिक डाइऑक्साइड जहाँ जहाँ पे लिखा हुआ है वो सब गलत लिखा है। देखिए ये लगता है एस ओ टू, ये एक सो टू लग रहा है ना, ये प्रॉपर तरीके से नहीं लिखा हुआ है। इसको प्रॉपर तरीके से लिखने के लिए इसी में से किसी एक को ले लेंगे, जस्ट लाइक this one. इस टू को मैं नीचे ले आता हूँ subscript की मदद से। अब ये प्रॉपर वे में लिखा है इसने एस ओ टू, इसकी कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद फिर वही कंट्रोल एच, ओके, और इस बार एस ओ टू जो लिखा हुआ है यहाँ पे उसको चेंज कर दूंगा इसके साथ। अब सिंपली मैं करता हूँ रिप्लेस ऑल, देखिए फाइव रिप्लेसमेंट्स और ये हो चुकी है क्लियर। तो आप देखेंगे जहाँ जहाँ पे एस ओ टू लिखा था अब वो प्रॉपर तरीके से आ चुका है। इवन के एस ओ एक्स को इसने कोई छेड़छाड़ नहीं की है, इसने सिर्फ एस ओ टू पे वर्कआउट किया है। तो इस तरीके से आप अपने टेक्स्ट को superscript या subscript में कन्वर्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thanks for watching the video.